हेलो फ्रेंड्स, सो आज हम बनाने वाले हैं सभी का फेवरेट poha. तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए यहाँ पे मैंने लिए हैं poha एक कटोरी। इसके बाद ना हमें लेना है एक बोल, उसके ऊपर हम ऐसा छेददार बर्तन रखेंगे, उसमें हम डालेंगे poha और हम इसमें डालेंगे एक कप पानी, यानी इसे हम धो लेंगे एक कप पानी से इस तरीके से। तो यस गाइस, हम इसे धो लेना है ऐसा। बस इसके बाद ना हमें इसे ऐसे रख देना है, छोड़ देना है ताकि बाकी का पानी इसका निकल जाए। इसके बाद ना यहाँ पे हमने लिए हैं तीन से चार लहसुन कटे हुए और एक टमाटर बारीक कटा हुआ, और यहाँ पे मैंने तीन कढ़ी पत्ते लिए हैं और यहाँ पे प्याज कटी हुई बारीक एक ली है और धनिया पत्ती मैंने यहाँ कटी हुई ली है और यहाँ पे मैंने आधी कटोरी मूंगफली दाना लिया है और यहाँ पे मैंने एक चम्मच सरसों दाना और एक चम्मच ज़ीरा लिया है। और फिर ना हमें गाइस एक बर्तन लेना है, इसमें हम डालेंगे तेल और इसे हम करेंगे गरम। हमारा तेल गरम हो चुका है, इसमें हम ऐड करेंगे ज़ीरा और सरसों दाना, फिर हम इसमें डालेंगे लहसुन और फिर इसके बाद ना हम इसमें ऐड करेंगे कढ़ी पत्ता, इसमें डाल देंगे। और फिर ना ये थोड़ा सा भुन जाए तो इसमें हम डालेंगे मूंगफली दाना, सारा डाल देंगे और इसे हम अच्छे से चलाते हुए इसे भूनेंगे। इसे हम अच्छे से चलाते हुए इसे फ्राई कर लेंगे। तो यस फ्रेंड्स, ये मूंगफली फ्राई हो चुकी है। अब इसमें हम ऐड करेंगे प्याज। हम इसे पकने देंगे। जब ये हल्का हल्का लाल होने लग जाए तो इसके बाद ना हम इसमें दूसरी चीज़ें ऐड करेंगे। यस फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हैं हमारी ये हल्की हल्की लाल हो चुकी है प्याज। अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर, इसमें हम डाल देंगे। हमें टमाटर भी सेम तरीके से थोड़ा पकाना है ताकि ये गल जाए। और यस, अब हम इसके ऊपर से ऐड करेंगे नमक अपने टेस्ट के हिसाब से। इसमें मैंने तकरीबन एक चम्मच नमक ऐड किए हैं। इसके साथ साथ हम इसमें डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक ही चम्मच लाल मिर्च पाउडर इसमें डालेंगे। इसे हम करेंगे अच्छे से मिक्स और धीमी आंच बिल्कुल कर देंगे ताकि ये हल्का हल्का पक जाए, यानी इसका कच्चापन चला जाए। करीबन इसे 30 सेकेंड भूनने के बाद अब हम इसमें ऐड तुरंत कर देंगे अपना poha, इसमें सारा डाल देंगे।
फिर हमें इसे मिलाना है अच्छे से। आप देख सकते हैं हमारा poha अच्छे से मिल के तैयार है ये बनके। अब हम गैस ऑफ़ कर देंगे। आप देख सकते हैं ये कितना बिखरा बिखरा हुआ है, एक दूसरे में चिपका भी नहीं है ये अलग अलग और इसके ऊपर से अब हम ऐड करेंगे नींबू रस। नींबू इसके ऊपर से हमें डालना है धनिया पत्ती। अब हम इसमें डाल देंगे। सो यस फ्रेंड्स, ये रेडी है, आप देख सकते हैं। इसके बाद ना हम इसे निकालेंगे एक बोल में। सो यस, हम निकाल देंगे। तो यस गाइस, हमारा मज़ेदार और टेस्टी पोहा बन के तैयार है बिना झंझट के। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।